आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें प्रत्येक दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वाला जो एक वीडियो है, ये एक विशेष समस्या के ऊपर में है और इसका जो टाइटल है ये Satana, VICTIMISE, Dhan Lobhi, Anyayi, छियासी Narak Kund, Law Of Karma. साधना में जितने भी मैंने अभी तक जो वीडियोस बनाए हैं उनके अंदर में मैंने कई वीडियो Law Of Karma यानी कर्म फल के सिद्धांत के ऊपर बनाए हैं, क्योंकि सारी चीज़ें तो इसी के ऊपर ही आधारित होती हैं। साधनाएं भी सब जब तक कर्म फलों को पता ना हो तब तक ठीक से सिलेक्शन भी नहीं हो पाता है, और जितने भी कर्म हैं उन्हीं के अनुसार में ही जो जीवन में परेशानी आती है या उपलब्धियां होती हैं सब इसी के अनुसार होती हैं। तो इनको समझना बहुत आवश्यक होता है प्रत्येक साधक के लिए और प्रत्येक मनुष्य के लिए। और उसको ये मालूम होना चाहिए कि वो जो काम कर रहा है, जो कर्म कर रहा है, उसके क्या फल उसको मिल सकते हैं। तुरंत भी मिल सकते हैं, बाद में भी मिल सकते हैं, और हो सकता है मरने के बाद में भी मिले। और यही सारी चीज़ें जो होती हैं, जब कर्म फल के सिद्धांत को कोई जितना अच्छी तरह बारीकी से समझ ले, उतनी ही अच्छी तरीके से वो साधनाओं के क्षेत्र को भी समझेगा। साधनाओं को इस तरीके से रैंडमली सिलेक्ट नहीं किया जाता है कि जहाँ मन मर्जी से कहीं से कि भाई लक्ष्मी कुछ धन की समस्या है तो केवल लक्ष्मी साधना प्रारंभ कर देंगे, सब कुछ हो जाएगा। पता चला कि लक्ष्मी आ क्यों नहीं रही है, ये तो ये भी तो मालूम हो। मान लीजिए किसी श्राप की वजह से नहीं आ रही तो श्राप क्यों मिला उसको? कोई उसने ऐसा कुकर्म तो किया होगा उसको श्राप मिला, या कोई और काम किया होगा, या अगर मान लीजिए कि किसी प्रेत बाधा से पीड़ित हो तो उसकी वजह से लक्ष्मी नहीं आ रही हो, तो प्रेत बाधा क्यों हुई इसको? क्योंकि उसके उसके लिए भी कोई ना कोई कारण अवश्य होगा, कोई कर्म होगा। तो कर्म को, कर्म जो Law Of Karma यानी कर्म फल के सिद्धांत को जो जितना अच्छा समझ लेगा साधक, वो उतना ही समझ लीजिए कि साधनाओं को सिलेक्शन भी बहुत अच्छी तरह से कर लेगा वो। इसलिए बहुत बारीकी से इन सब बातों को समझना चाहिए। और मैं बहुत सारे वैसे तो मैंने वीडियो बनाए हुए Law Of Karma पे, लेकिन मैं जो विशेष जानकारियाँ इसमें मैं आपको और भी दूँगा, अभी दे रहा हूँ, इस वीडियो में भी दूंगा और आगे भी आपको कई वीडियोज़ भी मिलेंगे इसमें इसी समस्या पे Law Of Karma को समझने के लिए। अब कोई कहे मैं Law Of Karma यानी कर्म फल के सिद्धांत को समझना ही नहीं चाहता हूँ और सीधे बस मुझे आप मंत्र बताइए और मैं मैं बस स्टार्ट कर दूँ साधना बस, तो फिर गलती ज़रूर करेगा वो, क्योंकि जिस गलती की वजह से उसके पास समस्या आई है वो गलती उसको समझ में कभी आई नहीं, अभी तक आई नहीं है। और फिर वो साधना करेगा और साधना करने के बाद ये तो है नहीं कि इमीडिएटली उसको फल मिलने प्रारंभ हो जाएंगे, आज साधना समाप्त करिए कल से फल मिलने प्रारंभ हो गए उसको। लेकिन जब आदत टेंडेंसी गलत काम की पड़ी हुई है तो फिर जो है वो फिर से वो गलती कर देगा वो।
तो फिर वो समस्या जब फिर से दोबारा खड़ी हो जाएगी और इस बार जो होगा, जो पहले उसने साधना करी होगी उस समस्या को सॉल्व करने के लिए, वो साधना भी काम नहीं करेगी। क्योंकि देवी देवता भी सब देख लेते हैं कि जो ये व्यक्ति इस प्रकार का है कि जो कि इतना जड़ का जड़ बुद्धि कहना चाहिए, अड़ियल कहना चाहिए, ज़िद्दी कहना चाहिए, या ना समझ कहना चाहिए, मूर्ख कहना चाहिए, जो भी वर्ड ले लो, लेकिन समझता ही नहीं बात को ये, इसको कितना भी समझाया जाए या कितनी अपने आप में भी प्रयत्न नहीं करता, बार बार वही गलती करता है और फिर बार बार साधना करने का प्रयास करता है। तो साधना करना एक पार्ट है, दूसरा पार्ट जो है अपने कर्म फलों के सिद्धांतों को समझना, यानी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट समझ लीजिए। अगर कर्म फल के सिद्धांतों को बारीकी से समझने की बुद्धि विकसित हो गई और थोड़ा थोड़ा भी समझ में आने लग गया तो समझ लीजिए साधनाओं में सिलेक्शन भी अच्छा होगा, साधना में सफलता भी मिलेगी, क्योंकि एक तो सही साधना सिलेक्ट हो जाएगी, दूसरा आगे ये समझ में आ जाएगा इस इस साधना सिलेक्ट हमने इसलिए करी कि ये इस कर्म के अनुसार हुई है और फिर वो कर्म हम आगे दोबारा हमको नहीं करना है। तो वो इस तरह से प्रोग्रेस जो होती है आगे हो, होने लग जाती है। इसलिए कर्मफल के सिद्धांतों को विशेष रूप से समझना चाहिए। बाकी रही बात की जो मैं वीडियोस में अक्सर ये बता रहा हूँ कि जो भी साधना करो या कोई भी कर्मफल के सिद्धांत को भी समझने का प्रयास करो तो वो समझने का प्रयास इस प्रकार से करना है कि हमको इस समय को समझना है, किस बैकग्राउंड के अंदर में सारी चीज़ें घटना घट रही है, किस कहाँ हम रह रहे हैं, वो सब बातों को समझना ज़रूरी है, तभी बातें पूरी समझ में आती हैं। उसके लिए जो मेरे वीडियो बने हुए हैं, दो सौ सत्ताईस नंबर का कलीबाधा असुर असुर वाली प्लेस बनी हुई है, एक सौ पचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, जो पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं, ये वीडियो देखिएगा। और दो सौ छत्तीस नंबर का सहसा विश्वास नहीं करना चाहिए आज के समय में, अनिष्ट का प्रवेश इससे हो जाता है। और दो सौ तेईस नंबर का अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश क्यों होता है जीवन में, ये भी जानने का प्रयास करना चाहिए। ये सब वीडियो जो है प्लेलिस्ट में मिलेंगे आपको, खतरे और डेंजर्स वाले, ट्रैप्स वाले जो प्लेलिस्ट है उसमें मिलेंगे, और उसके अलावा और भी वीडियोस मिलेंगे उसमें। वो हमको जानकारी आवश्यक है कि ये खतरे जीवन में हो रहे होते हैं और इनको अगर हम बच गए तो समझ लीजिए आगे वैसे ही निकल जाएंगे केवल जानकारी मात्र से। लेकिन कर्मफल के सिद्धांत की जो मैंने बात की, ये भी चर्चा करी, उनको समझना आवश्यक है। तो उसी कर्मफल के सिद्धांत में एक होता है, जैसे कि कोई भी कर्मफल का सिद्धांत समझना हो तो आपको ऐसा समझना पड़ेगा, पूरा जीवन को समझना पड़ेगा, यानी जीवन आधा और आधा मृत्यु, ऐसा समझ लें। ये पूरा सर्किट हो गया, साइकिल हो गया, ये पूरा समझना पड़ेगा। ये कोई समझे कि मैं जीवन समझूँ मृत्यु समझूँ ही नहीं, तो वो उसको पूरी बात समझ में नहीं आएगी। इसके लिए आप अगर मेरी प्लेस देखना चाहें तो मृत्यु नरक श्राद्ध पितृदोष वाले मिलेगा। यानी बहुत सारे ऐसे काम होते हैं कि जो कि जिनकी सज़ा अभी इस जीवन में नहीं मिल सकती है, उनको मृत्यु के बाद ही मिलेगी। और मृत्यु के बाद में मिलेगी, किस प्रकार से मिलेगी, वो सब चर्चा मैंने उस वीडियो में बताई हुई है, कहाँ कहाँ पे किन किन योनियों में भटकना पड़ता है। मृत्यु के बाद जो गलत काम करते हैं उनको पहले नरक में जाना पड़ता है, नरक के बाद उनको पशु योनि में जाना पड़ता है, फिर पशु योनि के बाद में अगर उनके और भी ख़राब कर्म है तो उनको हो सकता है कि किसी वनस्पतियों के रूप में उनको रहना पड़े। उसके बाद में फिर उनको अगर होगा तो किसी, अगर मनुष्य बनने का उनका तब कोई मार्ग बचा अगर तो मनुष्य बनेंगे, वो भी प्रारंभिक रूप में जो बनेंगे वो बहुत ही इस तरीके का रहेगा, वो अल्पायु होंगे या कहना चाहिए उनको बीमारियां होंगी, इस तरीके से रहेगा बचपन से ही, और वो ज़्यादा दिन जिंदा, जिंदा नहीं रह सकते हैं और उनको उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहेगी। ये होता है कि जब इस तरीके से गलत काम कर करके फिर विभिन्न प्रकार की योनि से भटकते हुए तब यहाँ तक जब वो व्यक्ति पहुँचता है, अब उस जीवन खंड काल में भी जब तक वो जीवित है उसमें भी अगर उसने कोई गलत काम नहीं किया, तब उसकी मृत्यु के बाद अगेन उसको फिर से मनुष्य योनि मिलती है या मिल सकती है और वो उससे और हायर स्थिति में पहुंच जाएगा, वो ऊंची स्थिति में पहुंचेगा। इस तरीके से प्रोग्रेशन होता है। बिल्कुल मैं आपको बेसिक बात बता रहा हूँ ये, जिसमें कर्मों का इतना इतना रहस्यमय होती है जानकारियाँ इसकी, इसको समझना तो जो ऋषि तुल्य है वही बात समझ सकते हैं, बाकी की समझ में तो पूरी बात नहीं आएगी हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर हम अपने साधक के रूप में माने कि हम अभी जो गृहस्थ जीवन में है सामान्य रूप से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, तो कम से कम कुछ पार्ट हमको समझ में ज़रूर आ जाएगा। अगर इन सब बातों को भी हम थंब रूल की तरह से भी समझें और बेसिक स्ट्रक्चर भी समझें कि कर्मों का क्या होता है और किस प्रकार से आत्मा जो है उसका जो है मार्ग जो है विभिन्न प्रकार की योनि में बनता है। तो हमको जीवन काल में भी समझना है और मृत्यु के मृत्यु के बाद में भी एक जो हमको यात्रा होनी है जो प्रत्येक आत्मा की होगी उसको भी समझना है। अब रही बात है कि कुछ लोग कहते हैं कि नहीं हमको अब केवल जीवन ही समझना है, यानी हमको दिन समझना है, रात समझनी नहीं है, तो Sadhana उनको करनी भी नहीं चाहिए, और करेंगे भी तो गलतियाँ ही करेंगे और उसमें उलझ भी जाएंगे, हो सकता है आगे बढ़ने के चांस तो बहुत कम है, उनके नीचे ही जाएंगे। यानी कि विशेष रूप से जब शास्त्रों में इतनी सारी बातें बताई हुई हैं मृत्यु के बाद की, तो उनको बातों को एक ध्यान से समझना चाहिए। शास्त्रों के बारे में मेरा एक वीडियो बना भी हुआ है, दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति, शायद वीडियो नंबर वो है सात नंबर है शायद उसका वीडियो, आप देखिएगा तो उसमें समझ में बात आएगी क्योंकि शास्त्र क्या होता है उनको हमको समझना चाहिए। तो वेदों की संहिताएं, शास्त्र, और यदि कहीं कुछ बातें बहुत ही प्रमाणिक सच्चे योगियों की मिल गई उनकी बातों को समझना चाहिए। सच्चे योगी की जो है उनकी प्लेलिस्ट आप देखिएगा, सच्चे योगी कौन होते हैं। तो अब रही बात है कि मैं जो ये वीडियो में बता रहा हूँ आपको कि जो लोग सताते, जो लोग सताने का काम करते हैं, सताते हैं बिना मतलब सताते हैं, और विशेष रूप से जो ऐसे स्थान में होते हैं कि जो कि एक बहुत ही एक जिम्मेदार स्थिति में होते हैं, यानी कि एक जो कि प्रशासन में होंगे या समाज में भी किसी जिम्मेदार स्थिति में होंगे, किसी भी क्षेत्र में हो सकते हैं, वो सामाजिक रूप से हों या जिसको कहते हैं कि किसी भी व्यापार के क्षेत्र में हो या कहीं पे भी हो, जो कि जिम्मेवारी है उनके पास में और इस तरीके की उनके पास शक्ति है कि वो अपने एक भी डिसीज़न से बहुत सारे लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। जो व्यक्ति अपने जितना अधिक से अधिक जितना ज़्यादा लोगों को उसके डिसीज़न प्रभावित करेंगे, वो उसकी स्थिति उतनी उच्च होगी। और <clears throat> वो स्थिति में क्या होगा, वो एक तरीके की दुधारी तलवार होती है। उसमें वो चाहे तो वो व्यक्ति बहुत अच्छा काम करके लोगों का कल्याण करके वो देवताओं की श्रेणी में भी जा सकता है। और उसी तरीके से अगर वो कोई भी गलत काम ज़रा सा भी करेगा तो उसी तरह से वो दुधारी तलवार के तरीके से उतना ही वो नीचे गिरेगा वो। और गिरते गिरते हालत ये भी हो सकती है कि वो मरने के बाद में नरक की यात्रा करे। और वही यही वही बात मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। यानी कि जिम्मेदार जिम्मे जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं, जिम्मेवारी है, रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, और वो बहुत सारे लोगों का जो है उनके जो, जो डिसीज़न ले सकते हैं, जिसके द्वारा बहुत सारे लोगों का बुरा बुरा भी हो सकता है, भला भी हो सकता है। लेकिन यदि वो बुरा करते हैं तो फिर उनका क्या होने वाला है? जैसे कि मान लीजिए धन के लोभी है, धन के लिए लोगों का नुकसान कर रहे हैं, यानी सबसे बड़ा तो करप्शन करना है। अब कोई मान लीजिए कि एक बहुत ऊंचा एक किसी पद पे कोई बैठा हुआ व्यक्ति है, वो किसी भी क्षेत्र में कहीं पे भी हो, और वो ऐसा है कि वो जो है वहाँ भ्रष्टाचार कर रहा है। भ्रष्टाचार मतलब जो गलत धन जो है वहाँ पे कमा रहा है, और वो जो धन उसको कमाना नहीं चाहिए, उसको वहाँ पे गलत भ्रष्टाचार नहीं करना चाहिए। वो व्यक्ति या जो ऐसे होते हैं कि जो कि जो कि खाना खाना खाने में मिलावट करते हैं, खाने के खान खाद्य पदार्थों में मिलावट कर रहे होते हैं। वो अपना जैसे कि जो भी खाद्य पदार्थ में मिलावट कर रहे हैं वो वो खान खाद्य पदार्थ जितने जितने लोगों के पास ज़्यादा जाएगा, एक दो के पास तो नहीं जाएगा, कई लोगों के पास जाएगा वो भोजन या वो वो खाद्य पदार्थ जो होगा, तो वो कितने लोगों का नुकसान कर रहा होगा व्यक्ति। तो वो व्यक्ति। तीसरा जो है, बहुत सारे होते हैं तो नकली सामान बनाते हैं या नकली सामान को बेचते हैं, उनको मालूम है कि नकली सामान है बेच रहे हैं, उनको पता है कि नकली चीज़ है ये, वो भी कितने सारे लोगों को प्रभावित कर डालेगी। और ये इसके अलावा जो कि ड्रग्स का कारोबार करते हैं, नशा बेचते हैं, नशा किसी भी तरीके का हो सकता है, वो वो नशा जो है उसको भी जो भी बेचते हैं और उसके द्वारा कितने लोगों की ज़िंदगी बर्बाद भी हो जाती है, तो उनको भी इस तरह के बहुत सारे विशेष प्रकार के दंड दंड मिलते हैं। कुछ लोग, ये लोग जो होते हैं, इन लोगों को दंड क्या मिलते हैं, मरने के बाद क्या मिलते हैं, जीवन में मिल जाए तो मिल जाए, क्योंकि आज का समय मैंने बताया कि ये इस प्रकार का है, कल ही वादा वाले वीडियो में बताया है दो सौ सत्ताईस नंबर का कि दानवी शक्तियाँ प्रभावित हैं तो गलत काम करने वालों को दंड मिलने की प्रक्रिया भी बड़ी क्षीण होती है और उनको पूरा पूरा दंड भी नहीं मिल पाता है। और ऊपर से क्या कि जब पुण्य उनको क्षीण कराने के प्रयास वैसे ही दानवी शक्तियाँ करती रहती हैं तो उनको करा करा के उनको खुद ही जो है उनके शरीर में प्रवेश कर जाती हैं और वो इस प्रकार से उनका जीवन बना देती हैं, जिसको कि एक वीडियो मेरा बना हुआ है जिसमें कि मैंने बताया है कि मानव से दानव दो सौ पंचानवे नंबर का कि किस प्रकार से दानवी शक्तियाँ एक मानव को दानव के रूप में कन्वर्ट करती हैं, फिर उसके बाद जो है वो <clears throat> विभिन्न प्रकार से उसे गलत काम कराती चली जाती हैं। तीन सौ नंबर का एक वीडियो मेरा बना हुआ है, उसके अंदर में मैंने बताया हुआ दानव होते कौन है, ये तो शुभ काम करने वाले लोग होते हैं।
और मूर्ख बुद्धि होते हैं। मूर्ख बुद्धि उनको समझ में नहीं आता क्योंकि स्वार्थपरता के लिए काम करते हैं, उनको बाकी चीज़ों से मतलब नहीं होता कि एथिक्स सदाचार की बातें को तो उनकी डिक्शनरी में नहीं होती हैं। वो तो केवल इस बात को समझते हैं कि जो हमको अच्छा लगता है, हमारी जो इच्छा है वो हमको पूरी होनी चाहिए। नियम कानून कुछ नहीं होता है, इसके लिए हमको जो भी कुछ करना पड़ेगा हम करेंगे और हमको अपनी इच्छा पूर्ति ही करनी है। ये दानवी प्रवृत्तियों का एक बेसिक प्रॉपर्टीज़ होती है उनके पहचानने के लिए कि ये कौन व्यक्ति दानवी शक्तियों से ग्रस्त हो गया। तो मैंने अभी आपको जो आपको बात बताई कि धन के लोभ में करप्शन करने वाले, खाने में मिलावट करने वाले, नकली सामान बेचने वाले, इस तरीके के सारे लोग जो होते हैं, ये नशा कर बेचने वाले, ये सब धन के लिए काम कर रहे होते हैं, गलत धन इससे अर्जित करने का प्रयास करते हैं। ये लोग वृश्चिक कुंड नामक नरक में जाते हैं। नरकों के बारे में मैंने एक वीडियो दो तीन सौ पैंतीस में भी बताया हुआ है कि नरक में जाने के कारण होता है अशुभ कर्म होते हैं और नरक में अनेक कुंड होते हैं। इनका कार्य होता है पापियों को दुख देना और ये अत्यंत भयानक होते हैं और मेन इसमें छियासी कुंड हैं और इनकी देखभाल के लिए दस लाख अनुचर होते हैं। ये बहुत अनुचर भयंकर होते हैं, इनके हाथ में खड़ग और दंड होते हैं, ये क्रोधी होते हैं और क्रूर होते हैं। और यही व्यक्ति जो है, यही जो होते हैं अनुचर मृत्यु के समय में जिनको नरक ले जाना होता है उनको रिसीव करने आते हैं और मृत्यु के समय में उन व्यक्तियों को दिखाई भी पड़ते हैं जिनको नरक जाना होता है। कौन से लोग नरक नहीं जाते, ये मैंने बताया हुआ है। शुभ काम करने वाले नहीं जाते, दयालु नहीं जाएंगे, कपटी नहीं जाएंगे, ब्रह्मचारी नहीं जाएंगे, उच्च कोटि की देवताओं की Sadhana करने वाले लोग नहीं जाएंगे। जैसे अथर्वशीर्ष के बारे वीडियोस मेरे बने हुए हैं, विशेष रूप से देखें गणपति, अथर्वशीर्ष, सूर्य और देवी, इनकी Sadhana करने वाले कभी भी नरक में नहीं जाएंगे। यदि किसी को स्वप्न में इष्ट देवता के दर्शन हो गए वो भी नहीं जाएगा। लेकिन जो मैंने अभी बात बताई कि धन के लोभी हैं और लोगों को सताते हैं और जन विशेष रूप से जनमानस को परेशान करने का प्रयास करते हैं, तो वो लोग वृश्चिक कुंड नामक नरक में जाते हैं। और वहाँ पे जाने के बाद में फिर क्या होता है, वहाँ पे जो जो होता है फिर वो सात जन्मों तक बिच्छू बनते हैं, सात जन्मों तक। फिर क्या बनेंगे उसके बाद, जब अगर मनुष्य का जीवन उनको मिला तो अंगहीन होंगे, रोगी होंगे, मनुष्य होंगे। हाँ, अंग, अंग, अंगहीन और रोगी मनुष्य होंगे, ये वो बनते हैं। ये उनका बेसिक बात बता रहा हूँ, ये बस शास्त्रों से बात बता रहा हूँ, इसलिए कोई शंका करने की आवश्यकता नहीं है ये। इसके अलावा अगर धन के कारण कोई हत्या ही कर दे तो बहुत ही बड़ी बात हो जाती है फिर तो। एक तो धन के लिए भी किया, ऊपर से हत्या भी कर दी, तो असी पत्र नामक नरक में जाते हैं, वहाँ पे उसके अंग काटे जाते हैं। और ये सब बातें आप सोच रहे होंगे कि अंग काटे जाते हैं, मनुष्य में अंग काट दिए जाए तो फिर तो मर ही जाएगा आदमी। ये बात ठीक है कि मनुष्य में जो शरीर होता है बहुत ही कोमल होता है, मरने के बाद उसमें वो उस आत्मा को वो वाला शरीर दिया जाता है कि जो कि कोई काटा जाए, पीटा जाए, जो भी कुछ किया जाए वो वैसे ही बना रहेगा, नष्ट नहीं होगा। वो वो इसलिए दिया जाता है कि उसको नरक में यातना देनी जरूरी होती है और बहुत बड़ी बड़ी यातनाएं दी जाती हैं।
तो उस तरीके की यातनाओं में ये मनुष्य शरीर होगा तो नष्ट ही हो जाएगा, लेकिन वो वाला शरीर इसलिए इसको दिया जाता है कि वो नष्ट भी ना हो, उसको यातना भी जो है वो, वो भी भोगने भोग वो भोगता रहे वो। तो असीपत्र नामक नरक में जो कि धन के कारण हत्या करने वाले होते हैं वो जाते हैं, वहाँ उनके अंग काटे जाते हैं। फिर उसके बाद वो सात सात जन्मों तक पहले सुअर बनेंगे, फिर मुर्गा बनेंगे, फिर गीदड़ बनेंगे, फिर शेर बनेंगे। फिर उसके बाद फिर जन्म लेंगे तो तीन जन्म तक भेड़िया बनेंगे, फिर उसके बाद सात जन्मों तक मेढक बनेंगे और फिर भैंसा बनेंगे। उसके बाद यदि उनको बचा कुछ अच्छे कर्म उनके पास तो फिर वो मनुष्य योनि में आएंगे। एक तो एक बात हुई। इसके अलावा जो एक कैटेगरी और भी जो अन्याय करते हैं, ये तो मैंने धन वाली बात बताई, धन के लिए ऐसा काम करने वाले लोग हैं जो कि सबको परेशान करते हैं धन के लिए, जब करप्शन करने वाले, वही मैंने बताया ना, जो घूस ले रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं कि किसी से भी रिश्वत ले लें और ऊपरी कमाई करें, और ऊपरी कमाई से ही अपने जीवन को और जो भी अपने वैभव संपन्न करने का प्रयास करें, वो सब उन्होंने अपना बेसिकली मरने के बाद वो सबके सब वृश्चिक कुंड नामक नरक में जाते हैं। ये बात मैं शास्त्रों से बता रहा हूँ। अब रही वह अन्याय करने की, अन्याय के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। किसी भी तरीके से ब्लैकमेल करना, टॉर्चर करना और किसी तरीके से और भी तरीके से सताना, या जैसे कि मान लीजिए कि बिना किसी कारण के किसी वजह से किसी को जेल में डाल देना, अन्यायपूर्ण तरीके से कारागार में डाल देना, ये सब लोग जो होते हैं, ये सब करने वाले लोग जो होते हैं, मारने पीटने, बिना मतलब मार पीट रहे हैं किसी को शक्ति के लिए, जो कि शक्ति है इसलिए मार रहे हैं, अपनी शक्ति का दुरुपयोग कर रहे हैं, किसी भी कोई भी किसी भी जीवन में कहीं पे भी किसी के साथ भी कर सकते हैं। और तो ऐसे लोग जो हैं गोल गोल कुंड नामक नरक में जाते हैं। वहाँ पे क्या होता है, खौलता हुआ जल भरा हुआ होता है, हमेशा अंधेरा रहता है, वहाँ तीखे दांत वाले कीड़े होते हैं, वहाँ पे उसको डाल दिया जाता है, उससे पूरे खौलते कुंड में डाल दिया जाता है उसको। बहुत समय तक रहेगा, जब तक उसका दंड उसको मिलना होगा तब तक रहेगा वो वो आत्मा। फिर उसके बाद में जिनको वो सताया, जिस जिनको उसने सताया हुआ होता है, हाँ, नेक्स्ट बर्थ में उसको जब भी जीवन मिलेगा मनुष्य का, तो जिन जिन को सताया होगा उनके उनके उनका वो उसको नौकर बनेगा वो। आप सोच लीजिए कि पहले वो सता रहा था, यानी कि पहले उस व्यक्ति जिसको सताता होगा उससे ऊंची स्थिति में होगा वो, तभी अपनी शक्ति का दुरुपयोग करके सता रहा होगा। तो जब सताने के बाद में जब मर गया वो, विभिन्न प्रकार के नरकों की यात्रा करते हुए जब भी मिलेगा, मान लीजिए कि पाँच सौ साल बाद जन्म मिला उसको, जब भी मिला उसको, जो तो कर्मानुसार मिलेगा, वो दिव्य माँ जाने कि कब मिलेगा उसे, लेकिन जब भी मिलेगा तो वो किसी न किसी रूप में जिनको सताएगा उनके घर में वो नौकर बनेगा वो। ये बात शास्त्रों से मैं आपको बता रहा हूँ। तो इससे बात क्या समझ में आती है ये तो सताना होता है, किसी भी रूप में भी सताओ, किसी भी कारण से सताओ, किसी को भी सताओ, और जितना ज़्यादा लोगों को कोई व्यक्ति सताएगा, यानी नंबर ऑफ़ पीपल जिसको कहते हैं सताएगा, वो तभी सताएगा जब उसकी, उसके पास जो शक्ति ज़्यादा होगी, उसकी स्थिति समाज में ज़्यादा ऊँची होगी, उतने ज़्यादा अपने कर्मों, डिसीजन से और कर्मों से अपने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सताएगा। जितना ज़्यादा लोगों को सताने की उसकी कैपेबिलिटीज़ होंगी और सताएगा उस, तो उतना ही समझ लीजिए कि वो उतने टाइम पीरियड उसका नरक यात्रा में ज़्यादा बनता चला जाएगा। ऐसे लोग हो सकता है कि हज़ारों हज़ारों सालों तक नरक में रहें, हो सकता है दोबारा कभी मनुष्य भी ना बने। तो ये सताना जो होता है बहुत ही एक ख़राब कर्म माना जाता है, ईविल कर्मा कहते हैं इसे, इसको माना जाता है। बहुत बड़ा दूषित कर्म होता है, किसी को सताना नहीं चाहिए। और विशेष रूप से धन के लोभी जो होते हैं, एक तो धन का लोभ ही नहीं करना चाहिए। करप्शन के लिए, भ्रष्टाचार के लिए मैंने वीडियो बने हुए हैं कि जो भ्रष्टाचार करने वाले हैं उनको साधना में सफलता भी नहीं मिलती। ये वीडियो आप देख भी लीजिएगा। लेकिन धन का जो लोभी है, अन्यायी है, उनको जो छियासी नरक कुंड है उनमें से यात्रा करनी पड़ती है। मैंने विशेष दो नरक जो कुंड है उनके बारे में आपको जानकारियाँ दी हैं। इसी को ही Law Of Karma के सिद्धांत को समझने के लिए नरकों को भी समझना चाहिए और नरक में यातनाओं को भी क्या समझना चाहिए, किन कर्मों से बनती है, ये भी एक विशेष आस्पेक्ट होता है साधना का, जिसको Law Of Karma का एक अंग समझना चाहिए। इसलिए इस जानकारी को मैंने आप लोगों को देने का एक प्रयास किया। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।